मैं आठ बार SSB तक पहुंचा, कॉन्फ्रेंस आउट हूं, बार बार लास्ट स्टेज से आउट। मैं यूनिफॉर्म पहनकर देश की सेवा करना चाहता था। हम सब दोस्तों ने पाँच पाँच हजार रुपए जुटाए और उसके बाद Nirman IAS की 15 अगस्त 2007 को नींव रखी गई। 2008 पहला रिजल्ट आता है और उस साल हिंदी माध्यम के टॉपर 22वीं और 23वीं रैंक सरोज और नीलिमा दोनों ही निर्माण से जुड़े होते हैं। तेरह में तो 80 से ज्यादा रिजल्ट आया और इस तरह एक लाइन लेंथ बनने लगी। पिछले 15 वर्षों से अधिक मैं UPSC Aspirants की मेंटरिंग कर रहा हूं। ये तीन उंगलियां हैं इस एग्जाम को निकालने के लिए। बात 2008-9 की रही होगी। मैं अपने ऑफिस में एक आर्टिकल पढ़ रहा था। तब तक एक दुबला पतला सांवला सा बच्चा आता है और कहता है, सर मुझे आपसे कुछ बात करनी है। मैंने कहा, हाँ बताओ बेटा क्या बात करनी है। उसने कहा, सर मुझे UPSC की तैयारी करनी है। मैं थोड़ा स्माइल किया, मैंने कहा कि बेटा मेरे पास जो आता है वो तैयारी के लिए आता है और आप भी पढ़िए। उसने बोला, नहीं सर मुझे खुल के बात करनी है। सर मेरी परिस्थितियां दूसरों से विषम हैं। मेरी माँ दूसरों के घरों में बर्तन धोती हैं। मैं आउटरम लाइन दिल्ली के स्लम मलिन बस्ती में रहता हूँ। हालात ऐसे हैं लेकिन मुझे पढ़ना है और मुझे बनना है। उसकी आंखों में जुनून, फायर दिखा और ये कहा कि चलिए आप पढ़ाई कीजिए, देखा जाएगा। 2010 का रिजल्ट आता है और वो लड़का पहले ही अटेम्प्ट में मात्र 21 साल 6 महीने की उम्र में आईपीएस बनता है और आज वो सेंट्रल नोएडा का डीसीपी है। जी हाँ, बात हरीश चंद्र की। ऐसी ही कई कहानियां हमारे यहाँ हमारे साथ बनती रहीं। मैं Kamal Dev सिंह, बच्चों ने प्यारा नाम दिया है kd sir. मैं Nirman IAS का फाउंडर हूं और पिछले 15 वर्षों से अधिक मैं UPSC Aspirants की मेंटरिंग कर रहा हूं। और इन वर्षों में जो सबसे बुनियादी बात है, अगर मैं आईएएस PCS के रिजल्ट को देखूं तो 5000 से अधिक सिलेक्शन में एक अंश, एक उत्प्रेरक की भूमिका में मैं अपने आप को पाता हूं। मेरा जन्म बलिया चितबड़ा गांव में हुआ और मेरी स्कूलिंग और हायर एजुकेशन बनारस में हुई। बीएचयू से मैंने बीएससी ऑनर्स Mathematics में किया और जो बलिया का बागीपन था और जो बनारस की अलहड़ता है, जो बनारस की मस्ती है, उन सबके साथ में बहता चला गया। शुरुआत में कोई फोकस नहीं था क्या बनना है, क्योंकि आप जानते हैं बनारस के बारे में वहां सब लोग कहते हैं अरे क्यों परेशान हो, हो जाए गुरु, means everything you will get it, don't worry for anything. और इस परंपरा, इस फ्रिक्वेंसी के साथ मेरी वेवलेंथ मैच करती चली गई और मैं ऐसा ही बनता गया। जब मैं बीएससी में था तो मेरे कुछ दोस्तों ने एक विचार किया कि क्यों ना हम लोग दिल्ली चला जाए, वहाँ एक्सपोजर ज़्यादा है, हम एमएससी वहीं से करें और फिर कैरियर को देखा जाएगा, क्योंकि उसमें से दो दोस्तों को एमसीए करना था और उस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को अपना कैरियर बना रहे थे। ऐसी बातों को लेकर मैंने भी सोचा, घर पे बात की, क्योंकि मेरा रुझान बहुत ज़्यादा डिफेंस में था। मैं यूनिफॉर्म पहनकर देश की सेवा करना चाहता था और एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर था, ए ग्रेड था। मैं आठ बार एसएसबी तक पहुंचा, कॉन्फ्रेंस आउट हूं, बार बार लास्ट स्टेज से आउट, और एक बार लगने लगा कि क्या मैं इसके लिए बना नहीं हूं। मैं दिल्ली आया, मैंने एमएससी में एडमिशन लिया, लेकिन मन अभी भी व्यथित था कि आखिर क्या करना है, क्या हमें भी एमसीए करना है। डिफेंस आते आते एज खत्म होने लगी। इसी बीच मैं अपने हॉस्टल से कहीं निकल रहा था, खालसा कॉलेज के सामने बस में मुझे एक पुराना दोस्त मिला जो बीएचयू से ही पास आउट था, और बातचीत में उसने कहा कि वो तो UPSC की तैयारी कर रहा है। पहली बार UPSC के बारे में एक सीरियस बात हुई। शाम को मैं हॉस्टल गया, जिस हॉस्टल में वो रहते थे। वो पूरा हॉस्टल UPSC एस्पिरेंट का था, वहां सारे UPSC की ही तैयारी करते थे। मेरी बहुत सारी चर्चाएं हुई, मैंने देखा कई सौभाग्य से उस दिन उस हॉस्टल में एक आईपीएस भी आए हुए थे। मैं काफी हद तक मोटिवेट हुआ और मैंने कहा कि हमें भी अब UPSC की ओर ही आना है। मैंने उस समय दो Optional Subjects होते थे, मैंने Mathematics और History को ऑप्शनल बनाया, और जैसे कि एक लाइफ स्मूथिंग चलती रही, प्री फर्स्ट अटेम्प्ट से ही निकलने लगा, लेकिन मैथ में वो मार्क्स नहीं आ रहे थे। 2000 में सिलेबस चेंज हुआ, पैटर्न चेंज हुआ, बहुत लोगों ने Mathematics छोड़कर कुछ और ऑप्शन लिया। मेरे, मैंने भी एक बार विचार किया, लेकिन लगा कि नहीं, अगर करना है तो मैथ से ही करते हैं, क्योंकि मैं बीएचयू के टॉपर में से था। लेकिन 2002 का रिजल्ट आता है, 2003 में जो 2002 का मेंस हुआ था, मेरे लगभग जो क्लोज दोस्त थे, जो मिनिमम रैंक आई वो 6 थी, जो मैक्सिमम रैंक आई वो 60 थी, 7 के 7 सेलेक्ट हो गए। बचा कौन? मैं। मैंने रिथिंक किया और लास्ट जो अटेम्प्ट था उसमें मैंने मैथ छोड़कर Philosophy ले लिया। Philosophy एक मेंटर थे, बड़े भाई की तरह, काफी चर्चित मेंटर हो चुके थे। मैंने Philosophy पढ़ी और जब इंटरव्यू कॉल भी आया, जब इंटरव्यू कॉल आया तो चूंकि मैं मेंटरिंग भी करने लगा था, मैं खुद भी बड़ा आश्वस्त था कि मैं इस बार सेलेक्ट हो ही जाऊंगा। पूरा ग्रुप, दोस्त, परिवार सब आश्वस्त थे, लेकिन रिजल्ट आया और मैं नहीं हो पाया। इसी बीच एक बड़ी अजीब सी घटना है जो आपको मैं सुनाना चाहूंगा कि हमें कभी भी हार नहीं माननी है। इंटरव्यू देने के बाद जब अभी रिजल्ट नहीं आया था तो एक रेलवे अप्रेंटिस की एग्जाम था, एक मेरा जूनियर, मेरा दोस्त छोटे भाई की तरह बन चुका था। हम दोनों ने कहा चलो रेलवे का एग्जाम देते हैं अप्रेंटिस। हम लोग एग्जाम देने लखनऊ सेंटर पड़ा था, लखनऊ गए। इतनी भीड़ लखनऊ में, धर्मशाला सराय कहीं जगह नहीं मिली। वो दोस्त, वो एक बेडरोल उस समय होता था, वो बेडरोल लेकर गया था। लास्ट में हम लोग को प्लेटफॉर्म पर एक ही बेडरोल में दोनों को सोना पड़ा। और उस दिन निसंदेह चूंकि रिजल्ट भी आने वाला था, तो मन में एक ख्याल आया कि एक उम्मीद मुझे बहलाती रही और एक तमन्ना रात भर जगाती रही। आज हम उससे बाहर निकले, एग्जाम दिया, कुछ दिनों बाद रिजल्ट आ गया, जो मैंने पहले ही कहा मैं नहीं हो पाया, लेकिन जो मेरे साथ जिसका बेड रोल था, जो बेड में सोया था, आज वो कमिश्नर इनकम टैक्स अहमदाबाद है। ऐसी परिस्थितियों अब मेरे सामने एक वैक्यूम आ गया, शून्यता की स्थिति उत्पन्न हो गई। अब क्या कमल, अब क्या करोगे? पहली बार जिंदगी में ऐसा लगा कि अब कुछ करना होगा या तुम्हारे सामने है क्या, क्योंकि इसी समय मेरे फादर जो पीडब्ल्यूडी में जूनियर इंजीनियर थे वो रिटायर हो गए, माँ हाउसवाइफ हैं और जो ब्रदर हैं उन्होंने कारोबार शुरू किया था, वो भी बहुत अच्छा नहीं कर रहा था। लेकिन जैसा कि हर परिवार होता है, उन लोगों ने मेरे पर विश्वास किया, कहा जो आपको करना है करो, हम सब साथ हैं, लेकिन अब करना क्या है। चार के बाद मैं डटा और लगातार कुछ ऐसे एग्जाम दिए और मैंने कई सिलेक्शन लेने शुरू कर दिए। मैं पहला डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर उत्तर प्रदेश में बना, बीएसएफ में मेरा ज्वाइनिंग हुआ। उसके बाद पीसीएस से मैं असिस्टेंट कंसोलिडेशन ऑफिसर बना, मैंने ज्वाइन किया असिस्टेंट कंसोलिडेशन ऑफिसर। मैं गया, बलिया में मेरी पोस्टिंग थी। जब मैंने उस जॉब को देखा तो एक सलमान खान की भाषा में जिसे किक कहते हैं, वो किक नहीं मिल रही थी, वो इंटरेस्ट नहीं आ रहा था और लग रहा था कि इसमें कोई महत्वपूर्ण डिसीजन मेकिंग नहीं है, मैं केवल एक टूल हूं, मैं बदलाव नहीं ला पाऊंगा। मैं वापस आया, वापस आया, वही दोस्त, कुछ दोस्त जो सेलेक्ट हो गए थे, कुछ दोस्त सेलेक्ट नहीं हुए थे। हम सब ने मिलकर एक फैसला लिया कि जिन अभावों से हम गुजरे हैं, हम लोग जिस बैकग्राउंड से थे, हम लोग किसी कोचिंग को फीस देकर पढ़ नहीं पाए, अपने आप से सेल्फ स्टडी के हिसाब से चलते रहे। हाँ, मेंटरिंग के रूप में Philosophy जरूर, लेकिन वो चूंकि रिश्ता ऐसा था इसलिए बिना पैसे के पढ़ा। हम लोगों ने कहा इस स्तर को लाना है। हम सब दोस्तों ने पांच पांच हजार रुपए जुटाए और उसके बाद Nirman IAS की 15 अगस्त 2007 को नींव रखी गई।
2008 पहला रिजल्ट आता है और उस साल हिंदी माध्यम के टॉपर 22वीं और 23वीं रैंक सरोज और नीलिमा दोनों ही निर्माण से जुड़े होते हैं। फिर 9, 10, 11 से एक परंपरा शुरू हो जाती है। भानुचंद गोस्वामी, कुमार पाल, मुकेश राठौर, नरेंद्र यादव, तारिक महबूद, सदानंद, हरीश, ऐसे करमवीर, ऐसे बहुत सारे रिजल्ट मेरे साथ आने लगे। और ये बच्चे सेलेक्ट नहीं हुए, ये आकर फिर क्लास में बैठकर, ऑफिस में बैठकर लोगों की मेंटरिंग करते थे और अगर ट्रेनिंग और जॉब के बाद भी समय मिलता था तो आते थे। तो एक नई परंपरा अवश्य शुरू हुई। मुझे हमेशा गर्व होने लगा कि मैंने उस रियल भारत, वो भारत की मिट्टी के लोगों को आईएएस या सिविल सर्विसेज में आने में एक सहायता पहुंचाई है। मैं एक सहायक हूं, मैं एक अंश हूं उसकी सफलता में। और ये जो चीज है ये मुझे हमेशा एक प्रोत्साहन देती रही। मैं बहुत सारे डिसीजन, बहुत सारे निर्णय, चाहे गलत हो या सही, लेकिन उस समय लेता रहा कि मुझे यही करना है। और उन बच्चों ने भी जो सानिध्य दिया, आज भी जो रिलेशन है वो निर्माण परिवार की तरह है। कई बार मुझसे लोग कहते हैं कि सर किस्मत भी होती है। मैं हमेशा कहता हूं कि ये तीन उंगलियां हैं इस एग्जाम को निकालने के लिए। जो सबसे बड़ी उंगली है वो हार्डवर्क है, जो उससे छोटी उंगली है वो आपकी इंटेलिजेंसिया है, और जो उस सबसे छोटी है वो है लक। लक है। एक बड़ा अजीब सी घटना हुई। एक लड़की थी जो उस समय चार अटेम्प्ट होते थे जनरल कैटेगरी में, वो आईपीएस को फर्स्ट प्रेफरेंस भरती थी। तीन बार लगातार इंटरव्यू में गई, बार बार अच्छे मार्क्स आए इंटरव्यू में, लेकिन सेलेक्ट नहीं हुई। लास्ट टाइम मुझे याद है मैं रीवा से कहीं आ रहा था, सतना स्टेशन पर वो और उसके फादर, उसका परिवार मिला। हुआ कि क्यों नहीं हो रहा है, तो मैंने कहा एक काम करते हैं, क्यों ना आईपीएस की जगह इस बार आईएएस को वरीयता देते हैं, क्योंकि प्रोफाइल वाइज भी देखा जाए तो आईएएस में बहुत वेराइटी है, बहुत ज्यादा ऐसी चीजें हैं और ज्यादातर लोग आईएएस बनना चाहते हैं। किसी तरह कन्विंस हुई और उस बार उसने आईएएस भरा और रिजल्ट देखिए, उस साल उसकी ऑल ओवर इंडिया 50 रैंक आती है। आज वो एमपी कैडर में अपने यहाँ एक जिले की डीएम है। केवल ये बस एक आप कहिए संयोग है, लेकिन ऐसी चीजें भी यूपीएससी में देखी जाती। तो इस तरीके से हम लोग चलते चले गए। तेरह में तो 80 से ज्यादा रिजल्ट आया और इस तरह एक लाइन लेंथ बनने लगी कि नहीं, अब पूरी जो चेतना से, जिस मोटिवेशन से शुरू किया गया है, हम एकदम सही दिशा में हैं। इसी समय लेकिन पंद्रह के बाद, खासकर जब ग्यारह में बदलाव होता है यूपीएससी पैटर्न में, और पंद्रह के बाद जब टेक्नोलॉजीज इसमें आती है एजुकेशन को लेकर, मैं हमेशा मुझे लगता रहा कि नहीं, जो केमिस्ट्री है, जो बॉन्डिंग है स्टूडेंट और मेंटर की, वो कभी भी कैमरा और ऑनलाइन नहीं ले सकती। मैं अपने आप को लिफ रखा, नहीं ऐसा नहीं जाना चाहिए। और हुआ ये कि मैं अपने बच्चों से जो नई जनरेशन थी उससे दूर होने लगा। तो लर्निंग यह है कि टेक्नोलॉजी की नए चैलेंजेस को हमेशा एक्सेप्ट करना है। आप अपनी पुरानी चेतना में मत रहिए, अपने कंफर्ट जोन से जो आगे नहीं निकला वो दुनिया नहीं बदल सकता। कंफर्ट जोन में जो रहेगा वो बदलाव नहीं ला सकता, और कहीं ना कहीं मैं उस फेज से गुजर रहा था। तो पहली लर्निंग यह है मेरे जीवन की कि Mathematics जिस ऑप्शन पे मैं स्ट्रिक्ट रहा, आप सब्जेक्ट का चयन इसलिए ना करें कि आप बहुत अच्छे स्कॉलर थे। जरा देखिए UPSC का ट्रेंड क्या है, गाइडेंस, अवेलेबिलिटी, नोट्स किसमें अच्छे हैं, हम किसमें अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, मतलब इंटरेस्ट के साथ स्ट्रैटेजी जरूर देखें। और दूसरी, समय को पहचानिए, समय के साथ चलिए, और अगर नई चीजें आ रही हैं उसको एडॉप्ट करते हुए चलिए। इसी तरह जब कारवां बनता गया और इस ट्रेंड में भी जब विजय गुजर एक कांस्टेबल से आईपीएस बना, साक्षी जो एक घर की मेंबर हो गई वो जब सेलेक्ट हुई, पिछली बार रवि सिहाग हुआ, और उससे पहले 2017-18 में एक रिजल्ट आता है जिसमें 31 पे गौरव, 38 पे शैलेंद्र इंदौलिया, 46 पे गौरव सोगरवाल। तो फिर एक बार लगता है कि नहीं, पढ़ाकर कंटेंट से, रिलेशन से और बार-बार राइटिंग प्रैक्टिस से कुछ भी संभव है। और ये मैं कहता हूं कि भले ही चाहे जितने हालात बदतर हो रहे हों, लेकिन अगर आप पे कमिटमेंट है, आप सही तरीके से फोकस हैं और लगातार मेहनत कर रहे हैं, तो मैंने ये देखा है, अपने बच्चों से रिजल्ट के द्वारा प्रूफ कराया है कि नहीं, आपका सिलेक्शन होगा ही, बस हार नहीं माननी है।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सब के लिए एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट है। मेरी कहानी, मेरे एक्सपीरियंसेस सुनने के बाद जोश टॉक ने मुझसे रिक्वेस्ट किया कि जो जोश फैमिली के हजारों लाखों बच्चे हैं जो मुझसे पढ़ना चाहते हैं बट अफोर्ड नहीं कर पा रहे, अफोर्ड नहीं कर सकते, क्या मैं उनकी कुछ मदद कर सकता हूं? जोश फैमिली ने कहा और उनका मानना है कि देश के हर युवा में एक काबिलियत है कुछ बनने की और अपनी जिंदगी में कुछ जबरदस्त हासिल करने की, लेकिन कुछ परिस्थितियों, स्पेशली फाइनेंशियल परिस्थितियों की वजह से वो सब अपने सपने पूरे नहीं कर पाते हैं। और इसीलिए एक बड़ा भाई होने के नाते जो हर स्टेप पर सबकी अब मैक्सिमम लोगों की हेल्प करना चाहता है, तो जोश टॉक ने मुझसे जो रिक्वेस्ट की, जो भी जोश की फैमिली से मुझसे पढ़ना चाहते हैं, क्या मैं उनको एक बहुत ही बड़ी स्कॉलरशिप दे सकता हूं? तो मैंने भी बहुत ही एक्साइटेड और खुश होते हुए ये बताने के लिए कि ऑफ कोर्स मैं इसे हां कहता हूं। जोश टॉक फैमिली के जो भी सीरियस एस्पिरेंट हैं, सीरियस, उन सबको हेल्प करना चाहता हूं। और नीचे एक लिंक दी गई है, आप सब प्लीज जाएं और उस लिंक को भरें। चलो साथ में आगे बढ़ें।